कहते हैं यदि मार्ग दर्शन सही हो तो दिये का प्रकाश भी सूरज का काम कर जाता है जोहार दूरदर्शन के इस खास कारे करम में आप सभी तमाम दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है आज हम इस कारे करम के माध्यम से बात करेंगे कि सिविल सेवा परिक्षा की तयारे के दरान किन महत्वपून बातों का हमें ध्यान रखना होता है हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद है डॉक्टर अनिल मिश्रा जिनका पिछली तीन दशकों से जिनके माध्यर्शन में हजारों अभियार्थियों ने सिविल सेवा परिक्षाओं में चाहिव जेपी एसे की परिक्षा हो या यूपी एसे की परिक्षा उतीन हुए है और विभिन प्रसासनिक सेवाओं में कारियरत हैं डॉक्टर अनिल मिश्रा हम आपका अपने स्टूडियों में हादिक भिनिंदन करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद अनुप्रिया जी अनिल जी हम सबसे पहले तो विश्रेश कर जार्खन लोग सेवा के बारे में आपसे प चाहे वो आर्स में हो चाहे कॉमर्स में हो चाहे इंजियंग में हो चाहे मेटकल फिल्ड में हो अब इसमें जो सेलेक्ट होते हैं लोग वो किन पदों पर जाते हैं तो इनमें जो सेलेक्ट होने वालोग हैं उनको प्रसासनिक सेवा में उनका चैन होता है राज प्रसासनिक के लिए यह राज का सबसे प्रतिश्चिक सेवा के लिए एक जाम का संचालन होता है जे प्यस्टी के द्वारा और अगर आप administrative service की बात किजे state administrative service जिसको हम लोग बोलते हैं जारखन परशास्थिक सेवा और या फिर जार्खन पुलिस सेवा यह राजी की सबसे पर्तिष्टी सेवा है most prestigious service of the state तो अबियस है कि परतियस्परधा भी बहुत है अब परतियस्परधा बहुत है तो सबसे बड़ी जो बात है selection के लिए कोई भी अगर aspirant इसके लिए तियारी कर रहा है तो इस strategy उसका बहुत ही concrete होना चाहिए बहुत perfect होना चाहिए जैसा कि आपने हमें बताया कि यह परिक्षा जार्खन की सबसे सर्वोच और कठीन परिक्षाओं में से एक है तो हम उसके syllabus के बारे में थोड़ा जानना चाहिए देखिए JPSC का जार्खन लोग से बायों का जो exam होता है यह three stage exam है तीन चर्णों में शंपन होता है जो फर्स stage है उसको लोग बुलते है प्रार्खन परिक्षा एंग्रेजी में preliminary examination या preliminary test इसमें जो questions आते हैं इसमें दो paper होते हैं JPSC PT examination में इसमें दो paper first paper general studies का है जिसमें Indian history, geography, Indian economy, Indian polity, general science और कुछ current affairs के topics पढ़ने पढ़ते हैं अब second paper है वो बिल्कुल जार्खन special है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ जार्खन का ही study करना है तो second paper बहुत significant हो जाता है selection point of view से तो हम लोग बताते हैं बच्चों को कि जब आप PT की तैयारी कर रहे हो तो तुम्हारा paper one तो ठीक होना ही चाहिए लेकिन paper two पर तुम्हारा special focus होना चाहिए अब ये दोनो paper जो हैं इसके जो questions होते हैं हर paper one में 100 questions आते हैं paper two में 100 questions एक question का जो marks होता है तो total marks 400 होता है और इसमें कोई negative marking नहीं है इस syllabus में जैसे UPSC में अगर आप देखेंगी तो PT के examination में होगा negative marking होता है हमारे JPSC के PT के examination में कोई negative marking नहीं है लेकिन यहां एक बात मैं experience के लिए जो भी बच्चे इसकी तियारी कर रहे हैं उनके लिए express करना चाहूंगा कि PT का exam जो होता है इसका जो marks होता है ये उनके selection में साइड नहीं होता है ये screening test है ये मतलब एक तरसे आपको eligibility दे रहा है कि now you can appear in the main exemption तो इसका mark side नहीं होता है फिर भी ये बहुत decisive role play करता है क्योंकि अगर आप PT ही नहीं पास कीजेगा qualify नहीं कीजेगा तो men's कैसे जाएगा और फिर interview कैसे जाएगा तो ये बड़ा crucial होता है इ सेकेंड जो स्टेज है वो है हमारा ये ये फर्स जो स्टेज है इसमें सारे questions multiple choice questions होते हैं MCQ objective questions होते हैं अब हम लोग second stage की बात करें मेनी जामनेशन की बात करें तो मेनी जामनेशन में जो syllabus है वो descriptive होता है मतलब traditional descriptive type answer वहाँ expected होता है बच्चों से ये syllabus में भी लिखा हुआ है अब इसमें दो तीन बातें जो significant है कि paper 1 जो होता है JPSC का main examination का that is qualifying उसके mark side नहीं होते है वो Hindi और अंग्रेजी का एक basic knowledge का test होता है कि आपको लिखने आता है कि नहीं या उसका basic knowledge आपके पास है कि नहीं है expressive है कि नहीं है यहाँ पर जो second paper है वो खास है छार्खन के लिए जिस वो उसके marks add होंगे paper 1 का marks तो एड नहीं होगा लेकिन paper 2 का mark side होगा वो डेर सो number का होता है 150 marks का और वो जहारखन के बच्चों के हितों को थ्यान में रखकर कि उसको introduce किया गया है so that more and more students of jharkhand could be selected in the in this examination यहीं से बच्ची आए तो उसमें खोठा है नागपूरी है संथाली है मुंडा है कुडूख है ऐसे original subjects भी है और tribal subjects भी है तो इनके marks side होते हैं यह descriptive होते हैं इसके बाद हम लोग third paper में आते हैं तो third paper में आपका 200 marks का paper है उसमें history और geography 100 marks के paper होते हैं वो descriptive है कुछ questions objective भी है इस syllabus के खासियत है JPSC की main examination में भी कि जो 200 का GS का paper है from paper 326 3456 थ्री में जैसे history और geography है तो इसमें जो 20 questions होंगे वो objective होंगे हर question का दू अंक होगा ठीक है similarly अगर आप इसके बाद आप चलें इसके बाद आप fourth paper पर आएं तो fourth paper आपका Indian quality, good governance, public administration मतलब applied dimension है syllabus का कि so that कि कल के दिन आप जॉब में जाए तो आपके पास एक perception हो आपके पास एक foresightedness हो कि आपको क्या करना है कैसे करना है तो उसमें good governance भी है Indian polity है constitution है वहाँ भी questions objective है उसके बाद हम लोग आते हैं fifth paper पर fifth paper में हमारा है economic paper है और वो that is मतलब that is concentrated to the confined to the study of Indian economy उसमें हम लोग को Indian economy का ही study करना है basic concepts का study करना है globalization का study करना है sustainable development का study करना है जो reforms हो रहे है economic reforms इन सारी चीजों का उसमें हम लोग को study करना है लेकिन हाँ अब इसके बाद वहाँ भी questions आपके objective हैं बाखी चार questions जो होंगे एक question objective हो गया पांच questions total करने हैं हर GS paper में तो एक question तो objective का होगे जिसमें बीस multiple choice questions आपके mains में भी है तो और आपको फिर चार questions जो है traditional होते हैं फिर इसके बाद हम लोग अगर six paper बाते हैं तो वो general science का paper है उसमें हम लोग को थोड़ा सा physics पढ़ना है थोड़ा सा life science पढ़ना है और उसके बाद जार्खन के context में हम लोग को special context जार्खन के special context में हम लोग का agriculture का study करना है उसके बाद जो science and technology के field में जो भी recent developments है तो ये ये सारी चीजें वहां पर हम लोग को study करनी है एक बात और हम यहां पर बहुत significant point है जो experience को तैयारी करते से में ध्यान में रखना है आप जीएस का paper 3 से लेकर के आप अगर six सक जाए three four five six तो इसके हर paper में आप एक section देखेंगे जार्खन से related है एक section जो है वो especially आपको प्रसन आपके जार्खन से related होंगे तो जार्खन के बचों को यह advantage है बच्चों को syllabus को बहुत अची तरीके से उसको मतलब एक तर से पॉंडर करना है उस पर contemplate करना है बहुत गहन चिंतन करना है उस पर अगर आप syllabus समझ जाते हैं जैसे आप preamble constitution का तो आपको यह समझना पर दूर हो जाता है जैसे sustainable development इसका डेफनेशन जान रहे हैं तो आप उसमें आगे बहुत कुछ कर सकते हैं तो सबसे पहले first of all कोई भी सब्सक्राइब करेंशन उनका फोकस होना चाहिए बैसिक्स पर conceptual clarity इसलिए हम लोग बोलता है कि first of all जो इस्ट्वेंट से यू गो थू NCRT books क्योंकि NCRT books basics of fundamentals को बहुत क्लियर कर देता है और जहां तक हम रन्निती की बात करें कि जैसे की परिक्षा तीन चरनों में हो रही है तो क्या तीनों चरन की परिक्षा की तैयारी साथ मी की बिल्कुल integrated होना चाहिए हमारे जहन में यह असपस्ट होना चाहिए कि हमको finalist select होना है तो हमने first stage की बात की second stage की बात की third stage में आपका interview का होता है पाट लेकिन interview में भी आप confident कभ होते हैं जब आपके पास knowledge होता है और interview में जो questions पूशे जाते हैं वो सिलेवस से ही पूशे जाते हैं जैसे जहारखंड में नक्सल problems क्या है नक्सल प्रॉब्लम के causes क्या है तो आप में सोभी पढ़ रहे हैं तो इस तरह के जो प्रस्व जारखंड में इंडस्ट्रियल डेवलपेंट के नहीं हो पा रहा है इंडस्ट्रियल पॉलिसी कैसा होना चाहिए सजेसंस क्या होंगे तो यह सारी चीज़े तो आप पीटी में भी पढ़ए है में से पढ़ए है अब यहां क्या है वहां पर आपको presentation करना है presentation मतलब आपको vocal होना है पीटी में आपको MCQ पर focus करना है objective पर तो facts जो आपका पीटी का जो study होता है उसमें बच्चों को हम लोग suggest करते हैं कि भाई तुम facts और data तो लो ही collect करो ही लेकिन तुम descriptive study करो analytical study करो तो ये पीटी में आपका facts ज्यादा होता है based questions होता है तो वहाँ पर objective questions के लिए facts और informations हमारे पास ज्यादा होने चाहिए secondly जब मेंस में हम लोग बच्चों को shift करते हैं या उनको मेंस के orientation के लिए बात करते हैं तो बुलते हैं कि भाई यहां पर तुम आ गया हो तो अब writing practice कूप करो क्योंकि मेरा जो बेक्टी के तनुभा हो है यह 29-30 साल का एक लंभा अनुभा experience larger than life तो आधा जीमन तो हमने पढ़ाने में ब्यातित कर दिया more than half तो हम जो suggest करते हैं बच्चों को कि जब तुम PT के तियारी कर रहे हो उसी समय से writing practice पर ध्यान दो रियल टेस्ट तो आपका means है आपका जो आपके expression का आपके knowledge का आपके अंदर कितना innovative नेस है कितना आपके अंदर scientific orientation है scientific approach है कि आप कम सब्दों में चीज़ों को explain कर रहे हैं clarity के साथ explain कर रहे हैं आपका language भी एक बहुत important troll play करता है और writing अगर अच्छी है writing में दो चीज़ों पर ध्यान देना है बहुत खुब सुरत हो कोई जूरे नहीं हो तो हम लोग वो God gifted होता है कि किसी की writing बहुत अच्छी है लेकिन जो basic चीज़ है कि writing आपका readable हो मतलब उसको असपर्श रूप से examiner पढ़ पाए यह नहीं कि आप लिख रहे हैं खुद आभी खुद ही नहीं पढ़ पा रहे है दूसरा चीज़ है speed होना चाहिए और तिसरा है कि time और space management यह दो बहुत important चीज़ है पीटी में time management होता है कि भाई हमको एक सब प्रशन है दो घंटा में करना है करके निकल गया है मगर मेंस में time और space management सिर्फ time management नहीं है आपको पांच प्रशनों का उतर देना है तीन घंटे में तो अमोमन आपके पास मालेज़े कि 35 मिनिट है एक questions के लिए तो आप उसी में उसी 35 मिनिट में उस questions के सारे dimension को conclude कीजिए यह नहीं पता चला कि पहला answer लिखने बैठे है कि राइटिंग प्रैक्टिस खुब हो read once ठीक है think twice and write thrice एक बार पढ़ो दो बार सोचो और तीन बार लिखो इस एपरोच पर बच्चों को जाना चाहिए और जो ग्रामिन चेतर के बच्चे हैं जो जंजातिय चेतर के बच्चे हैं उनके लिए यह मेरा बिसे सुझाओ है क जो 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 जाना जाएंगे कि जन जाती हमारा जो जारखन है यह जन जाती बहुल छेतर हैं बिल्कुल लेकिन फिर भी मुख्य पांच जो जन जातिया हैं उराओं मुंडा खड़िया हो संथार जिनको हम लोग एड़ांस ट्राइब बोलते हैं विक से जन जातिया हैं लेकिन इनके अलावा जो विसे इसकर आदिम जन जातिया है उनकी भागिदारी यूपीएसी तो छोड़िये जेपीएसी में भी उनकी भागिदाई नगन यह है तो इसका कारण क्या देखते हैं आप इसका सोल्योसन भी देखिए सबसे बड़ी बात है कि इनक्सेसिबिलिटी एक तो वो दुर्गम छेतर में रह रह रहे हैं ठीक है पहाड पर रह रहे हैं जंगल चाहे बिरोर को चाहे बिर जिया यह आठ हमारे हाँ जो अब तो 33 ट्राइब हो गए एक इंक्लूजन हो गया पूरान का भी तो सेडल ट्राइब की संख्या बढ़ करके 30 हो गई इंफरमेर्शन को हम लोग जान ले अगर हम लोग आदीम जंजाती को में इस्ट्री में लाना चाहते हैं और स सबसे बढ़ा चीज है कि जो basic education है उसको ठीक करना होगा उसको strengthening उसका बहुत जरूरी है और basic education में infrastructure उसको दीजिए फ्रॉम क्लास वन जो क्लास वन है बच्चा को उसमें ठीक है उसको बिरहोर है तो बिरहोरी में उसको आप दीजिए लेकिन साथ में simultaneously उसको अंग्रेजी भी सिखाई है क्योंकि आज के इस competitive world में आज के इस घोर परतियस परधात्म की उग में अगर competitiveness नहीं आगा बच्चो के बीच तो कैसे वह तो एक बहुत बढ़ागा बन रहा है जो बाकी candidates है और जो primitive tribe के बीच में education level का बहुत बढ़ागा बन रहा है तो सबसे पहले तो है कुसका education का level ठीक कर दीजिए अनियल जी यह ऐसा माना गया है कि UPSC की परिक्षा त्यारी करने का target रखो आपकी JPSC की करना असान हो जाएगा अब इस तर्क पर कितना सब्सक्राइब के कुछ चत तक to some extent होता क्या है कि अब जो आप syllabus देख रहे हैं UPSC और JPSC का उसमें अंतर है ठीक है वहां aptitude test है तो दोनों में तो difference है तो similarity भी है मैंस का अगर चारु जी एस पेपर देखेगा तो more or less वही है जो UPSC में है लेकिन यहां क्या होता है दोनों में तर क्या है कि वहां पर questions कभी भी straight नहीं पूछे जाते हैं tricky questions पूछे जाते हैं deceptive questions पूछे जाते हैं यहां क्या होता है यह questions are very straight very simple तो बच्चे यहां पर ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं कोई हर्ज नहीं है अगर वहां की तियारी कर रहे हैं और JPSC की तियारी कर रहे हैं दोनों साविल्टेनिस करें तो भी कोई हर्ज नहीं है लेकिन अगर ज़्यादा फोकस करके JPSC का स्टेडी करेंगे तो उनके सफलता की समाऊना ज़्यादा प्रवल हो जाती है बिलकुल सर और कुछ देर पहले आपने रिजनल लांगविज को मेंस के पेपर में आड़ करने की बात कही थी तो आप कितना मतलब अंतर देखते हैं कि पहले जो ग्रामिन शेतर के जो बच्चे थे उनके प्रदर्शन में और इन लांगविज पेपर को जब आड़ किया गया जहारखेंड का वेटेच बढ़ाया गया तो कितना प्रदर्शन अच्छा हो पाया है बहुत अच्छा हुआ है पहले से बेतर हुआ है एक बच्चों में confidence build up करता है, ठीक है, और सबसे बड़ी बात है कि जो लोग English medium से एक जामने सन देते हैं, वो भी जब language paper में जाते हैं, तो खोठा और नागपूरी ही रखते हैं, तो वो English नहीं रखते हैं, medium उनका English है, क्यों, क्योंकि इसमें आसान होता है score करना, production करना, तो एक advantage तो है, बच्चों को फर्क लाया है, inclusion ने, अनिल जी, और ये भी देखा गया है, कि जो पिछली JPSC की परिक्षा हुई, 7 to 10, इसमें जितने भी अभियार्थी ऐसे थे, जो पहले से ही किसी नौकरी में involved थे, उनका production ज्यादा अच्छा हो पाया है, इसका आप क्या वज जब वो जॉब में जाता है, तो उसके पास एक security हो जाती है, social security, psychological security, तो बड़ा वो खुल कर खेलता है, दूसरा चीज है कि आर्थिक रूप से भी ससक्त हो जाता है, जो economic constraint है वो कहीं उसके लिए problem नहीं create करता है, confidence का level भी उसका बहुत जादा है, उसको लगता है कि चलो, जैसे एक्जाम देने बच्चे जाते हैं, तो नर्वस रहते हैं, जैसे माली जिस बच्चे के पास कोई भी कल्प नहीं है, उसको लगता है कि अगर नहीं पास किया तो क्या करेंगे, मगर जो दोज हुआ और अल्रेडी इन जॉब, उनके पास ऐसा कोई खत्रा नहीं होता ह है, दूसरा चीज है कि जब आप जॉब में आते हैं, तो आपका जो स्पेक्ट्रम होता है, वो बहुत ब्रॉड हो जाता है, मदलब आप लोगों से मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, एक्सेंज ओफ आइडियाज हो रहा हैं, नई नई चीजों को सीख रहे हैं, तो और सिविल स के पैटर्न होते हैं, उसको फॉलो हो her करते हुए कीजिए, जीस होता है नहベ stärकिकितां कि रिया, आप पता चला है, कि इकीताब में तुफ रहे है, 20 चो और चेप्टर पढ़ा जा रहा है, तो यह तूसका बैरत हो गया, तो सबसे में पहले है कि उसको बहुत सारी चीज हैं वो confidence level को escalate कर दती हैं बढ़ा देती हैं यह बहुत बढ़ा रही जना है बिल्कुल दर्शकों हम ऐसे ही आपको एक ऐसे अभ्यार्थी से मिलवाना चाहते हैं जो पहले उत्तर प्रदेश प्रशासनिक सेवा में थे और अभी जेपी एसी के शिक्षा सेवा में उन्होंने उती से बिद्यायले से 10 मिंट तक के पढ़ाई की है कोचिन उन्टि केरला से मैंने इंधरिंग किया है कि स्कूल के दिनों से ही मेरा रुजहान सीनल सर्फिस की प्रति था ग्रेविशन के बाद से मैंने इसके लिए प्रयास प्रारं किये थे इसे पहले मैंने यूपी एसी बीप करने के बाद में मैंने अपने स्टडी को कंटिन्यू किया कि सात्मी से दस्वी जेपी एसी में मेरा लैंगर पेपर खोठा था इसमें थोड़ा मुझे ज्यादा समय देना पड़ा मेरी यहां तक की राह आसान नहीं रही है मैंने इसके लिए अनुसासित दिन चर्या करता था और ऑफिस जाने के बाद भी लगब 3-4 खंट समय में निकाल लिया करता था मैंने अपने नोट्स को रिकॉर्ड किये थे और ऑफिस के खाली समय में सूनकर रिवाज किया करता था जॉब के साथ स्विल सर्विसेश की त्यारी को लेकर अमूमन लोगों के मन में समय न मिलने का डर होता है वो मेरे मन में भी था पर जॉब जुएन करने के बाद मैंने इसके सकरात्मक पहलू भी देखे अनिल जी जार्खन जैसे प्रदेशों में तैयारी के लिए टेकनोलोजी का क्या रोल है और ये कितना महत्तपून भूमिका निभाता है देखिए बिगत बर्सों में हम लोग जब स्टार्ट किये थे तो ब्लैक बोर्ट पर पढ़ाते थे चौक के साथ ठीक है वाइट चौक फिर कलर्ट चौक आया फिर हम लोग वाइट बोर्ट पर गए मारकर के साथ अब चीजे बदल चुकी हैं और बहुत सारे information civil service related बहुत सारे आपके जो वीडियोज हैं वो uploaded है YouTube पर या बाकी जगों पर तो डिजिटल प्लैटफॉर्म का बड़ा important ट्रॉल हो गया है अगर कोई बच्चा गाओं में भी बैठा हुआ है और वो चाहे कि किसी information को ले ले तो YouTube पर जाएगा तो उसको information मिल जाएगा Google पर search करेगा तो information मिलेगा तो हम लोग भी तो यूज करते हैं कोई आर्टिकल किसी चीज के बारे में जानना है कहीं नहीं मिल रहा है तो हम लोग जाते हैं network लेकिन जो constraint है इस online teaching में ठीक है जो गाओं के बच्चे हैं वो कैसे कर पाएंगे net का problem है network नहीं है बहुत सारी important चीज है कि online platform को जब यूज करते हैं तो बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जो फेक वीडियो होते हैं गलत होते हैं उसमें information गलत होता है तथ गलत होते हैं तो बच्चों को जब भी तियारी करें तो ऐसी चीजों से बचना है क्योंकि यूटूब पर आप देखेंगे चीज बहुत अच्छा है डिजिटल टीचिंग बहुत अच्छा है लेकिन इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर गाउं में है या नहीं इसको देखना होगा सारे सारे जगों पर तो हम लोग नहीं उमीद कर सकते हैं जारखन में भी भी दिकत है समस्या है रिमोट अरिया में तो यह इसके लिमिटेशन्स भी है और उसके लाब भी है और अंत में सर हम आपसे जानना चाहेंगे कि जितने भी अभ्यार्थी आने वाली पर आने वाली परिक्षाओं में सामील होना चाह रहे हैं या उसके तयारी कर रहे हैं वह किस तरह से अपने आपको तयार करें थीक है पेसेंस रखना है परसिवरेंस रखना है एक कमीटमेंट के साथ जाना है कि नहीं I will make it जब तक यह कमीटमेंट नहीं होगा ठीक है असफलता मिलेगी मगर उससे हमको डेवेट नहीं होना है डाइवर्ट नहीं होना है दूसरी चीज है कि जो प्रॉपर गाइड करता है जैसे सपोच कीजिए कि मेरा 30 साल का अनुभव है तो बहुत सारी चीजे हमने सिखी हैं अगर आप हमसे बात कर रहे हैं तो हम बहुत चीजे आपको बहुत कम समय में बता पाएंगे तो बहुत इंपोर्टेंट चीज है कि आप गाइडलाइन साब का प्रॉपर हो जैस आप बुकिस लिखेंगे पता चलेगा कि आपको मार्स नहीं आए कितना भी बढ़ी हां लिख दीजिए लेकिन जब आप अपने सब्दों में लिखेंगे अपने विचार में अपनी तरह से उसको एक्सप्रेस करेंगे चीजों को तो यूल गेट यूल फेच बेरी गूड म होती हैं उससे बचो ऊथेंटिसिटी को चेक करके तब आउनलाइन पर चीजों को देखो तो यह सारी चीजों को यूज करो मिस्यूज मत करो ऐसा कि हमने जाना कि प्रशासनिक सेवा में आने के लिए मागदर्शन का होना बहुत जरूरी है हम आशा करते हैं कि चर्चा का यह कारेकरम आपको पसंद आया होगा अनिलसर के साथ बातचीत में आपने वह सारी ऐसे चीजों को जाना होगा जो आपकी तयारी में भोमिका निभाएगी आज के लिए बस इतना ही जोहार